गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं नागेंद्र तिवारी आज आप सभी को कक्षा षष्ठ से हिंदी पढ़ाने जा रहा हूँ और हिंदी में आज कक्षा षष्ठ के लिए मैं पाठ पाँच पढ़ाने जा रहा हूँ। बहुत ही अच्छा पाठ है बच्चों। पाठ का नाम है माँ कह एक कहानी। माँ कह एक कहानी बच्चों, ये जो पाठ है, ये जो कविता है अपने बहुत ही प्रसिद्ध कवि मैथिली शरण गुप्त द्वारा लिखी गई है और इसमें प्रस्तुत कविता में कवि मैथिली शरण गुप्त की एक बहुत ही बहुचर्चित कृति यशोधरा से यह उद्धृत है, जिसमें महात्मा बुद्ध की पत्नी यशोधरा अपने पुत्र राहुल को सोते समय कहानी सुना रही है। कैसी कहानी है, क्या इसका टीचिंग पॉइंट है, क्या शिक्षा मिल रही है, आप लोग बच्चों सुनेंगे। माँ कह एक कहानी, बेटा समझ लिया क्या तूने मुझको अपनी नानी, कहती है मुझसे यह चेटी, तू मेरी नानी की बेटी। कह माँ कह लेटी ही लेटी। इस कहानी में बच्चों जो महात्मा बुद्ध की पत्नी यशोधरा है, वह अपने पुत्र को कहती है कि क्या तू मुझे अपनी नानी समझ लिया है कि केवल कहानी कहानी की ही बात करता है। तो कहती है कि मैं नहीं बताऊंगी, अभी मुझे समय नहीं है। तो कहता है वह राहुल कि तू लेटे लेटी ही मेरी नानी की बेटी है तू, तो तुम्हारी भी तो कोई जिम्मेवारी है। लेटी लेटी सोई सोई ही मुझे कहानी सुना दो माँ। राजा था या रानी, उस कहानी में कौन था कहानी का नायक, राजा था या रानी? माँ मुझे कह एक कहानी। तू है हठी मान धन मेरे, सुन उपवन में बड़े सवेरे, तात भ्रमण करते थे तेरे, जहाँ सुरभि मन मानी। बच्चों बताती है अपने बच्चे से कि तू बहुत ही हठी है, तो सुनो मैं कहानी तुमको बताती हूँ। ये जो बगीचे हैं इसमें सवेरे सवेरे सुबह सुबह तुम्हारे पिताजी भ्रमण किया करते थे, घूमते थे और इसमें बहुत ही इस बगीचे से सुंदर सुंदर खुशबू आती थी, सुगंध आती थी और तरह तरह के इस बगीचे में वर्ण वर्ण के फूल खिले हुए थे।
आगे बच्चों, झलमल कर हिम बिंदु झिले थे, हल्के झोंके झोंके हिले मिले थे, लहराता था पानी, लहराता था पानी, हाँ हाँ यही कहानी। आगे बताती हैं इस कहानी में कि जब सुबह होती है, ओस की बूंदें पौधों पर पड़ती हैं, उस पे पानी की बूंदें पड़ती हैं तो उसमें एक चमक आती है, लगता है कि मोती ही है, बहुत ही अच्छे लगते थे। आगे गाते थे खग कलकल स्वर से, सहसा एक हंस ऊपर से। अब कहानी असली जगह पे आती है कि वहाँ पे कितने पंछी वहाँ से गुजरते थे। एक दिन क्या हुआ, सहसा सहसा एक हंस ऊपर से गिरा विद्ध होकर खरसर से, हुई पंछी की हानि। एक दिन बताती है कि बेटा क्या हुआ, सहसा एक हंस जो ऊपर से उड़ रहा था तो किसी ने उसे मारा, घायल कर दिया अपने बाण से, और उस पंछी को बड़ी ही हानि हुई, बहुत वह चोटग्रस्त हो गया। हुई पंछी की हानि, करुणा भरी कहानी। चौक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया। तो तुरंत वह आया। हुई पंछी की हानि, करुणा भरी कहानी। जब उसको चोट लग गई, आखेटक मारा तो वह गिर गया। चौक उसने, और उन्होंने उसे क्या कर दिया, उठा लिया अपने पास। नया जन्म सा उसने पाया। उठाए तो, लेकिन इतने में वो आखेटक जो था शिकारी आ गया और कहता है, लक्ष्य सिद्धि का मानी, लक्ष्य सिद्धि का मानी, कोमल कठिन कहानी। मांगा उसने आहत पक्षी, तेरे तात किंतु थे रक्षी। तुम्हारे तात ने, तुम्हारे पिता ने उसे बचाया था, लेकिन जो मारा था वह कहता था मैंने मारा है, शिकार मेरा है, मुझे तुरंत दे दो। लेकिन बताती है उसकी माँ, राहुल की माँ, कि तुम्हारे जो तात थे, पिता थे, बहुत ही रक्षित थे, रक्षा करने वाले थे, जीव जंतुओं से प्रेम करने वाले थे। तब उसने जो था खग पंछी, हठ करने की ठानी, हठ करने की ठानी, अब बढ़ चली कहानी। वो कहता है कि मैंने मारा है, शिकार मेरा है, मुझे दे दो। ये कहते थे मैंने बचाया है। मारने वाले से बचाने वाले का अधिकार अधिक होता है। हुआ विवाद सदैव निर्दय में, अभय आग्रही थे स्व विषय में, गई बात तब न्यायालय में, सुना सभी ने जानी। जब बात कोई नहीं मान रहा था, मारने वाला कहता था कि मेरा है, बचाने वाला कहता था मेरा है। तो ये केस आगे बढ़ी और कहाँ पहुँची? न्यायालय में, कोर्ट में, कि अब यही फैसला होगा कि ये हंस किसका है, मारने वाले का हक ज़्यादा होता है कि बचाने वाले का। सुनी सभी ने जानी, व्यापक हुई कहानी। ये कहानी आगे बढ़ी, बहुत ही बड़ी हो गई। राहुल राहुल तू निर्णय कर इसका, न्याय पक्ष लेता है किसका, कह दे निर्भय जय हो जिसकी, सुन लूं तेरी बानी। तो राहुल तू बता दे, मेरा बेटा बता दे, इसमें तुम्हारे समझ से ये हंस किसका होना चाहिए? तुम्हारे पिता उसे बचाए थे और दूसरा पक्ष उसे मारा था। माँ मेरी क्या बानी, मैं सुन रहा कहानी, कोई निरपराध को मारे तो क्या अन्य उसे न उबारे, रक्षक पर भक्षक को वारे, न्याय दया का दानी। तो कहता है कि माँ मैं तो अभी कहानी सुन रहा हूँ, सुनाओ नो, लेकिन मैं इतना तो जानता हूँ माँ कि कोई निरपराध को यदि मारता है, उसको कष्ट से कोई उबारता है, तो रक्षक पर भक्षक की श्रेष्ठता होनी चाहिए। बचाने वाला का अधिकार मारने वाले से अधिक होता है। न्याय दया का दानी, न्याय जो होता है कोर्ट भी होता है, सच का साथ देता है। न्याय दया का दानी, तूने गुनी कहानी। और इस तरह ये अंत में कोर्ट इस पर पहुंचा कि ये हंस तुम्हारे पिता का है, तात का है। और इस तरह से ये कहानी बच्चों ख़त्म हुई। बहुत ही अच्छी कहानी है, आप लोग ध्यानपूर्वक इसे याद करेंगे और समझेंगे। So thank you.